मूवी की शुरुआत होती है एक किडनैपिंग से, जिसमें एक एम्बुलेंस ड्राइवर, एक दलाल, हॉस्पिटल का HR और एक सर्जन को सुबह के समय में अगवा कर लिया जाता है। पुलिस को मिले इंफॉर्मेशन के जरिए वो किडनैपिंग डॉक्टर मारन ने करवाई होती है। पुलिस एक सोसाइटी में ड्रोन कैमरा के जरिए नजर रखती है और पुलिस ऑफिसर रैंडी इस केस को लीड कर रहे होते हैं। जब ऑफिसर रैंडी डॉक्टर मारन के घर जाते हैं तो वो उन्हें अरेस्ट कर लेते हैं। डॉक्टर मारन के अरेस्ट होने पर उनके मोहल्ले वाले बहुत दुखी हो जाते हैं और इसका पूरी तरीके से विरोध करते हैं, क्योंकि वो सब जानते हैं कि डॉक्टर मारन एक बहुत अच्छे और भले इंसान हैं और तो और वो लोगों का इलाज सिर्फ 5 रुपए में किया करते हैं। इसके बाद ऑफिसर रैंडी डॉक्टर मारन से इंक्वायरी करते हैं और फिर ये सीन यहीं पर कट होकर फ्लैशबैक में चला जाता है, जहां हम देखते हैं कि डॉक्टर मारन रशिया के एयरपोर्ट पर होते हैं और उन्होंने बहुत सिंपल से कपड़े पहने हुए होते हैं। वहां की सिक्योरिटी उन्हें रोक के परेशान करती है और तभी वहां पर एक लड़की जिसकी अचानक से सांस अटक गई होती है, डॉक्टर मारन उसकी जान बचाते हैं और सभी लोग डॉक्टर मारन को सल्यूट करते हैं। डॉक्टर मारन एक बहुत बड़े इंडियन डॉक्टर होते हैं और आगे हम देखते हैं कि डॉक्टर मारन एक अवार्ड फंक्शन में जाते हैं, जहां पर वो डॉक्टर अर्जुन से अवार्ड लेते हैं। फंक्शन खत्म होने के बाद डॉक्टर अर्जुन का असली रूप दिखता है, जहां वो डॉक्टर मारन को रिश्वत देने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि डॉक्टर मारन उनके लिए काम करें। डॉक्टर मारन उन्हें साफ साफ मना कर देते हैं, वो सिर्फ 5 रुपए में लोगों का इलाज किया करते हैं। ये सुनकर डॉक्टर अर्जुन उनकी हंसी उड़ाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं डॉक्टर मारन की असिस्टेंट अनु पल्लवी को। ये दोनों इत्तेफाक से एक होटल में मिलते हैं और डॉक्टर मारन उन्हें अपने मैजिक से इंप्रेस कर लेते हैं। अगले सीन में डॉक्टर मारन डॉक्टर अर्जुन का पीछा करते हुए दिखते हैं और वहां उन्हें अनु भी दिख जाती है। वो अनु को उनके मैजिक शो में आने के लिए इनविटेशन देते हैं। मैजिक शो में अनु के साथ डॉक्टर अर्जुन भी आते हैं। वो मास्क पहनकर डॉक्टर अर्जुन को मैजिक के लिए बुलाते हैं और मैजिक के वक्त उनका खून कर देते हैं। खून करने से पहले वो अपना मास्क निकालकर सबको अपना चेहरा दिखा देते हैं। वहीं पुलिस और डॉक्टर डेनियल की एंट्री होती है और वो डॉक्टर अर्जुन के दोस्त भी होते हैं। ऑफिसर रैंडी डेनियल को बताते हैं कि खूनी या तो मैजिशियन है या तो डॉक्टर। नेक्स्ट सीन में तारा, जो कि एक न्यूज एंकर है, उसकी एंट्री होती है। वो अपने शो में डॉक्टर मारन को इनवाइट करती है और डॉक्टर मारन वहां पर इंडिया की मेडिकल फैसिलिटीज की कड़वी सच्चाई बताते हैं कि कैसे कुछ लोगों के इलाज के नाम पर उनसे ढेर सारे पैसे लूटे जाते हैं। डॉक्टर मारन बताते हैं कि उनका सपना है कि सभी लोगों को फ्री में मेडिकल फैसिलिटीज मिले। फिर सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होता है, जहां डॉक्टर मारन और रैंडी की पूछताछ चल रही होती है और रैंडी को पता चलता है कि जिसे वो डॉक्टर मारन समझ रहा था वो मैजिशियन वेत्री हैं, जो कि मारन का हमशक्ल है। वेत्री ने ही शुरुआत में किडनैपिंग को अंजाम दिया था और डॉक्टर अर्जुन को भी उसी ने मारा था। अब रैंडी वेत्री से उन चारों को किडनैप करने का कारण पूछता है तो कहानी फिर से फ्लैशबैक में चली जाती है, जहां दिखाया जाता है कि एक रिक्शा वाला अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने जा रहा होता है कि तभी उसकी बेटी का एक्सीडेंट हो जाता है। वहां एम्बुलेंस आकर उसे ले जाती है और फिर एम्बुलेंस ड्राइवर किसी दलाल से बात करता है, दलाल किसी एचआर वर्कर से बात करता है और एचआर वर्कर एक सर्जन से बात करता है और इन सब के चलते एम्बुलेंस ड्राइवर पास में हॉस्पिटल होने के बावजूद किसी दूसरे के हॉस्पिटल में ले जाता है। वहां के लोग उनसे इलाज करने से पहले पैसे मांगते हैं। रिक्शा ड्राइवर होने के बावजूद वो अपनी बेटी के इलाज के लिए कहीं से पैसे इकट्ठा करता है, लेकिन देर हो जाने के कारण वो बच्ची मर जाती है और सदमे में रिक्शा ड्राइवर की पत्नी भी हॉस्पिटल से नीचे कूदकर आत्महत्या कर लेती है। इसीलिए वैत्री ने उन सभी का किडनैप किया था। पास में 10 मिनट की दूरी पर हॉस्पिटल होने के बावजूद वो ड्राइवर जानबूझकर दूर के हॉस्पिटल में ले जाता है और वहां बच्ची के घर वालों से पैसे ऐंठे जाते हैं और 10 मिनट की देरी की वजह से वो बच्ची मर जाती है। वैत्री रैंडी को 4 एड्रेस देकर बताता है कि 10 मिनट में पहुंचे तो चारों बच सकते हैं। रैंडी चारों जगह पुलिस भेजता है और वहां हम देखते हैं कि चारों को बॉक्स में बंद करके 3 दिनों तक अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह पर रखा गया था। वो चारों लोग मर चुके थे। रैंडी समझ जाते हैं कि पुलिस ने वैत्री को अरेस्ट नहीं किया बल्कि वैत्री ने खुद को अरेस्ट करवाया है। तभी सीन पास्ट में जाता है और यहां हम डॉक्टर डैनियल को देखते हैं जो अपने भांजे को बता रहे हैं कि रिक्शा वाले की वाइफ की सुसाइड को मीडिया वाले बहुत बढ़ा चढ़ाकर दिखा रहे हैं, तो वो कोई नई न्यूज निकाले जिससे कि लोग पुरानी न्यूज छोड़कर नई न्यूज पर ध्यान दें। आगे हम देखते हैं कि डॉक्टर डेनियल को टीवी पर डॉक्टर मारन दिखाई देता है और सीन फ्लैशबैक में जाता है, जहां पर उसे अपनी एम्प्लॉयर से पता चलता है कि डॉक्टर मारन 5 रुपए में सबका इलाज करते हैं। वो ये भी बताती है कि जब डॉक्टर मारन को अवार्ड मिलने वाला था तभी डॉक्टर अर्जुन का मर्डर हुआ था। उसे यह भी याद आता है कि रैंडी ने उसे बताया था कि डॉक्टर अर्जुन का खूनी एक डॉक्टर है जो कि एक मजिशियन भी है। तभी ये सीन रुक जाता है और आगे दिखाते हैं कि डॉक्टर डैनियल ने रात को अपने कुछ आदमियों को नकली मरीज बनाकर डॉक्टर मारन को मारने भेजा है। तभी वेत्री वहां आ जाता है और डॉक्टर मारन की जान बचा लेता है। मगर फिर हम देखते हैं कि वो डॉक्टर मारन को मारकर बेहोश कर देता है और डॉक्टर मारन के कंपाउंडर वडियू से उन्हें किडनैप करवा लेता है और अपनी लोकेशन ऑन करके खुद को पुलिस से अरेस्ट भी करवा लेता है। वो पुलिस को डॉक्टर मारन की लोकेशन बताकर वहां से चला जाता है। वैत्री अब अनु के पास जाता है और उसे उस बच्ची की मौत की सारी घटना बताता है। वो उसे यह भी बताता है कि उसने उन सभी कातिलों को मार दिया है और अब बस एक ही बचा है। साथ ही वो अनु के बारे में अपनी फीलिंग्स भी शेयर कर देता है। दूसरी ओर डॉक्टर मारन को दिखाया जाता है जिससे मिलने तारा आ रही होती है। उधर पुलिस सलीम घोष के पास पहुंच गई होती है और उससे पूछताछ करती है।
डोर नॉक होता है, पर ये तारा नहीं डॉक्टर डेनियल थे, जो कि डॉक्टर मारन से मिलने आए होते हैं और उसे बताते हैं कि उसकी गर्लफ्रेंड तारा और उसकी मां सरला को किडनैप कर लिया है और अगर डॉक्टर मारन उनकी कही हुई बात नहीं मानेगा तो वो उन दोनों को मार देगा। वो बोलते हैं कि उन्हें वैत्री के बारे में सब कुछ जानना है और डॉक्टर मारन उन्हें ये सब बताएं, लेकिन डॉक्टर मारन को कुछ भी नहीं पता था, इसीलिए डॉक्टर डेनियल उन्हें वैत्री को ढूंढने के लिए एक दिन का समय देते हैं। कुछ देर बाद दरवाजा फिर से नॉक होता है और इस बार वडियू दरवाजे पर होता है। वो दुकान की चाबी देने आया होता है। जब वो जाने लगता है तो मारन को याद आता है कि जिस दिन वो बेहोश हुआ था उसने वडियू को देखा था। वडियू वैत्री के पास जाने लगता है और मारन उसका पीछा करते हुए उस तक पहुंच जाता है और उन दोनों को मारने लगता है। तब वडियू उसे रोकते हुए उसके पास्ट के बारे में बताता है। वहीं फ्लैशबैक में दिखाया जाता है वैत्री मारन को, जो कि एक पहलवान होता है और उनकी कुश्ती के दौरान ही उनके बड़े बेटे मारन का जन्म होता है। वो और उनकी पत्नी अपने गांव वापस आ जाते हैं और वहां वैत्री मारन मंदिर बनवाने का फैसला करते हैं और बड़े पैमाने पर आयोजन करते हैं। उसी दिन उसे ये भी पता चलता है कि उसकी वाइफ फिर से प्रेग्नेंट है। उत्सव के चलते वहां पर आग लग जाती है और दो बच्चे घायल हो जाते हैं और देरी से हॉस्पिटल पहुंचने की वजह से उन दोनों की मौत हो जाती है। तो वैत्री मारन मंदिर का फैसला बदलकर गांव में अस्पताल खोलता है। डॉक्टर अर्जुन और डॉक्टर डेनियल चीफ्स के रूप में आते हैं, जो कि असल में मनी माइन बादशाह थे। डॉक्टर डेनियल जल्द ही हॉस्पिटल के इंस्ट्रूमेंट्स मंगवाने के बहाने से हॉस्पिटल अपने नाम करवा लेते हैं और हॉस्पिटल की डिमांड भी ज्यादा होती है। कुछ दिनों बाद वैत्री मारन की पत्नी ऐश्वर्या को लेबर पेन होता है और वो उसे हॉस्पिटल ले आते हैं। डॉक्टर अर्जुन और डेनियल ज्यादा पैसे निकलवाने के बहाने से वैत्री मारन को कुछ प्रॉब्लम होने के कारण ऑपरेशन करने की सलाह देते हैं। ऑपरेशन के दौरान ऐश्वर्या का बेटा मरा हुआ पैदा होता है और ऐश्वर्या की हालत भी खराब होने लगती है। मरते वक्त वो हॉस्पिटल में चल रहे धंधे का राज वैत्री मारन को बताती है। वैत्री मारन को पता चलता है कि ऐश्वर्या की मौत एनेस्थीसिया की ओवरडोज और ऑपरेशन के वक्त ज्यादा खून बह जाने की वजह से हुई है। वो गुस्से में डैनियल को मारने जाता है और डैनियल वहां से भाग जाता है। कुछ देर बाद बियर की एक खाली बोतल आकर मारन के सिर पर लगती है और मारन की याददाश्त चली जाती है। लगातार आ रही बियर की खाली बोतल से वैत्री मारन घायल हो जाता है। जख्मी हालत में वो अपने बड़े बेटे मारन को एक ट्रक में रख देता है। दूसरी तरफ हॉस्पिटल का एक स्टाफ उसके छोटे बेटे को मरा हुआ समझकर कूड़े में फेंक देते हैं। जख्मी होने के बावजूद वैत्री मारन डेनियल के गुंडे काशी का हाथ काट देता है। तभी डेनियल पीछे से आकर उस पर वार करता है और उसे बताता है कि ये हॉस्पिटल बनाना उसी का सपना था और उस दिन मेले में आग उसने लगवाई थी ताकि गांव वालों को हॉस्पिटल की अहमियत पता चले और वो यहां धंधा शुरू कर सके। मरने से पहले वैत्री मारन कहता है कि उसके दोनों बेटों में से एक उसका बदला लेगा।
वैत्री मारन का दूसरा बेटा जो जिंदा था वो सलीम घोष जादूगर से मिलता है और वो उसे जादू सिखाता है। वडियो की ये बातें सुनकर दोनों भाई एक हो जाते हैं। तभी वहां पर पुलिस आती है और वैत्री को पकड़कर ले जाती है। ये बात डैनियल और उसके भतीजे को पता चलती है। डैनियल का भतीजा मारन की पोस्ट खाली करवाने पहुंचता है। तभी डैनियल को पता चलता है कि मारन मारन नहीं वैत्री है। पुलिस के आने से पहले ही उन दोनों ने अदला बदली कर ली थी। अब वैत्री डेनियल को अपने भांजे को बचाने के लिए बुलाता है। डैनियल के आते ही वैत्री उसे बियर की खाली बोतल से मार मार के जख्मी कर देता है और तभी वहां पर काशी ट्रक लेकर आता है और वैत्री को टक्कर मारकर बेहोश कर देता है। काशी मारन को भी अपने साथ लाया था। मारन बेहोश वैत्री को ठीक करता है और सबसे लड़ता है और दोनों भाई एक होकर डैनियल को मार देते हैं। वैत्री को पुलिस पकड़ लेती है और वहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस में वैत्री कहता है कि अगर आगे कभी डॉक्टर और हॉस्पिटल स्टाफ करप्ट प्रैक्टिस में शामिल हुए तो वो फिर से वापस आएगा। फिर एक दिन लंच के टाइम जेल में न्यूज में दिखाते हैं कि ओडिशा में एक औरत की हॉस्पिटल की लापरवाही की वजह से मौत हो जाती है और ये सुनकर वैत्री अपने जादू की मदद से गायब हो जाता है। मतलब कि वो अपने अगले मिशन के लिए निकल गया है और यहीं पर इस मूवी का the end हो जाता है।